अक्सर आप रायता बनाते होंगे, लेकिन इसे और अधिक स्वादिष्ट बनाने के लिए साबुत जीरे और हींग का तड़का लगाएँ। पुदीना पाउडर डालने से भी उसका स्वाद बढ़ जाता है। दाल को ज़्यादा स्वादिष्ट बनाना चाहते हैं तो उसमें जीरा, राई, प्याज और करी पत्ते का तड़का लगाएँ, स्वाद दोगुना हो जाएगा। बेसन का चीला नरम बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा ताज़ा दही मिलाएँ। प्याज को काटने से पहले उसे ठंडे पानी में डुबोकर रखें। इससे प्याज काटते वक्त आँखों में आँसू नहीं आएँगे। साबूदाने की टिक्की बना रही हैं तो उसमें एक ब्रेड का टुकड़ा भी मिला दें, इससे टिक्की नहीं फटती है। अगर आप दाल में सिर्फ जीरे का तड़का लगाते हैं तो अब दाल में बारीक कटा हुआ धनिया और थोड़ा सा घी भी मिला लें। दाल का स्वाद और रंग दोनों बढ़ जाते हैं। भिंडी काटने के तुरंत बाद उसमें नींबू का रस मिला दें, इससे भिंडी का चिपचिपापन खत्म हो जाता है। लौकी के कोफ्ते बनाने जा रहे हैं तो लौकी कद्दूकस करने के बाद निकले पानी से पराठे का आटा लगाएँ, पराठे मुलायम और स्वादिष्ट बनेंगे। ऑमलेट बना रहे हैं तो जब अंडा फट रहे हों उसमें दो चम्मच दूध मिला लें, इससे ऑमलेट अधिक मुलायम बनेगा। खीर बनाने से पहले चावल को एक घंटे तक भिगोकर रखें। इसके बाद 10-15 मिनट के लिए फैलाकर सूखा लें। इस चावल को बेलन से क्रश कर लें। इस चावल की खीर बनाएँ, स्वादिष्ट बनेगी। खीर बनाते समय चीनी हमेशा अंत में ही डालें, क्योंकि चीनी पहले डालने से चावल ठीक तरह से पकाए नहीं जाते। सूजी का हलवा बनाने जा रही हैं तो सूजी सेकते वक्त उसमें जरा सा बेसन मिला दें, इससे हलवा अधिक स्वादिष्ट बनेगा। दाल को उबालते समय उसमें एक चुटकी हींग डाल दें, इससे उसकी पाचक क्षमता बढ़ती है। स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें आप आधा चम्मच तेल भी मिला सकते हैं। अगर कुछ भी मीठा बना रहे हैं तो बनाते समय उसमें एक चुटकी भर नमक डाल दें, इसे व्यंजन का मीठापन निखर जाता है। अगर आपकी रोटियाँ या पराठे ज़्यादा टाइट या क्रिस्पी बनते हैं तो छेना फाड़ने के बाद बचे हुए पानी का इस्तेमाल आटा लगाने के लिए करें। इससे रोटी या पराठे अधिक स्वादिष्ट और सॉफ्ट बनेंगे। ग्रेवी की रंगत अच्छी रखने के लिए मसाले के साथ जरा जरा चुकंदर कसकर डालें। हलवे में सूखी चीनी डालने की जगह चाशनी बनाकर डालें, ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। टमाटर सूप को गाढ़ा व स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा ब्रेड चूरा डालें, मिक्सी में चलाएँ। सब्जी में खटाई सब्जी पक जाने के बाद ही मिलाएँ।
बेसन के घोल में जरा सी उड़द के दाल का पेस्ट डाल दें, इससे पकौड़ियों का स्वाद बढ़ता है। दूध को उबालते समय दूध के बर्तन पर एक लकड़ी का बड़ा चम्मच रख दें, दूध बाहर नहीं गिरेगा। बरसात के दिनों में मसाले को ख़राब होने से बचाने के लिए उन्हें कांच के जार में रखें। मसाले में थोड़ा सा नमक मिला दें, इससे मसाले में जाले नहीं पड़ेंगे। प्याज काटने के बाद अक्सर इसका गंध हाथों में रह जाता है। इससे छुटकारा पाने के लिए हाथों में बेकिंग सोडा लें व रगड़कर वॉश करें। सलाद काटते समय हमेशा सब्जियां तिरछी काटें। चावल बनाते समय इसमें एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए, जिससे चाय चावल ज़्यादा सफ़ेद व खिले खिले बनेंगे। समोसे का आटा गूंथते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लें, इसमें समोसे कुरकुरे बनेंगे। आलू की टिक्की के मसाले में एक कच्चे केले को उबालकर मिला मिला लें। ऐसा करने से टेस्ट बढ़िया आता है। अगर आप बेकिंग करने जा रहे हैं तो ओवन कुछ देर पहले से ही गर्म होने दें। छेना फाड़ने के बाद उसके पानी का उपयोग पराठे आटे गूंदने में करें।